दोस्तों, आज के video में हम कैलकुलेट करने वाले हैं Three Phase voltage drop calculation किस तरह से करते हैं। तो यहाँ पे आपको पूरा बताएंगे। अगर ये video आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो यहाँ पे हमारा जो क्वेश्चन है, what is the voltage drop of 440 volt three phase circuit consisting of a 6 thorn copper conductor that supply a 80 ampere load that is 250 feet from the source. तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन है, तो इसको हम यहाँ पे किस तरह से सॉल्व करेंगे तो इसके बारे में आपको बताएंगे। यहाँ पे हमारे पास है Three Phase voltage drop का फार्मूला 1.73 K multiply L multiply I divided by C M. तो इन सब का यहाँ पे मतलब क्या है आपको पहले समझाते हैं, फिर इसका हम यहाँ पे कैलकुलेशन करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे दिया है वी डी, वी डी का मतलब Voltage drop. उसके बाद यहाँ पे दिए length feet of conductor from the source to load, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दिया है I connected load current in ampere, हम इसको एम्पियर में काउंट करते हैं। सी एम आई एल का मतलब conductor cross sectional area in a circular miles, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दिया है K resistance in a ohm of a 1 circular mile foot of conductor, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा के यहाँ पे कांस्टेंट है, तो इसकी वैल्यू यहाँ पे दी है 12.9 और यहाँ पे टेम्परेचर दिया है 75 सेल्सियस, ठीक है। तो ये चीज़ हमें यहाँ पे दी गई है। उसके बाद यहाँ पे कैलकुलेशन कर लेते हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे V D is equal to 1.73, ये रूट थ्री की वैल्यू होती है, आपको इसको ध्यान में रखना है। उसके बाद यहाँ पे के हमारा कितना है, तो यहाँ पे के की वैल्यू हमें मालूम है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, तो यहाँ पे है 12.9, तो इसको हम यहाँ पे नोट डाउन कर देते हैं 12.9 मल्टीप्लाई यहाँ पे एल का मतलब क्या है, लेंथ। तो यहाँ पे देखिए ऊपर जो क्वेश्चन है हमारा उसमें, तो यहाँ पे देखिए 250 फीट, तो यहाँ पे 250 फीट हमारी लेंथ है, तो इसको हम यहाँ पे नोट डाउन कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे लिखना है आई, आई का यहाँ पे मतलब है करंट हमारा, तो यहाँ पे एम्पियर है, तो 80 एम्पियर हम यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद इसे यहाँ पे डिवाइड करेंगे सी एम से, सर्कुलर माइल्स ऑफ कंडक्टर। तो यहाँ पे हमारा टेबल है कंडक्टर प्रॉपर्टीज़ का, तो यहाँ पे हमें देख लेना है हमारे वायर की साइज़ पहले आपको देखने लिए। तो जो हमारा क्वेश्चन है उसमें आप यहाँ पे देख लो, तो यहाँ पे 6 थॉर्न कॉपर कंडक्टर, देखिए यहाँ पे 6 थॉर्न कॉपर कंडक्टर, तो हमें चार्ट में देख लेना है इसकी वैल्यू यहाँ पे सर्कुलर माइल्स पे क्या दी है। तो यहाँ पे देखिए 6, उसके बाद यहाँ पे लिखा है देखिए सर्कुलर माइल्स, और यहाँ पे लिखा है 26,240। तो इसको हमें यहाँ पे लिख देना है, तो इसको हम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। तो इसको यहाँ फटाफट लिख देते हैं और बाद में इसका यहाँ पे कैलकुलेशन करेंगे हम। 26,240 यहाँ पे लिख दिया। तो यहाँ पे इसका कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो कैलकुलेशन करने के बाद हमको यहाँ पे मिल रहा है four lakh forty six thousand three hundred forty यहाँ पे मिल रहा है, तो इसको हमने यहाँ पे नोट डाउन कर दिया, ठीक है, इनका कैलकुलेशन करने के बाद। ओके, उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे 26,240, तो यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद इसका भी यहाँ पे कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे कैलकुलेशन करने के बाद हमको यहाँ पे मिलता है zero nine volt. तो इसका मतलब हमारा यहाँ पे 17 वोल्ट यहाँ पे Voltage Drop हो रहा है, तो हमने इसको यहाँ पे लिख दिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो आप भी इसका यहाँ पे कैलकुलेशन करके देखो, तो यहाँ पे हमारा 17 वोल्ट यहाँ पे Voltage Drop हो रहा है, तो हम उसको यहाँ पे नोट डाउन कर देते हैं 17 वोल्ट ड्रॉप, ठीक है। तो यहाँ पे इसको हमने लिख दिया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे हम, तो यहाँ पे हमारा पूरा वोल्टेज कितना है, 440 है, तो इसमें से हम यहाँ पे 17 को माइनस कर देंगे, तो यहाँ पे हमारा बचेगा 423 वोल्ट जो हमारा लोड है उसको यहाँ पे मिलेगा। तो इस बात को भी आपको यहाँ पे ध्यान देना है, ठीक है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमारा Voltage Drop हुआ है उसे हम निकालेंगे परसेंटेज में। 17 डिवाइडेड बाय 440 वोल्ट मल्टीप्लाई 100 करेंगे, तो यहाँ पे इन सब का यहाँ पे कैलकुलेशन करने के बाद हमको यहाँ पे मिलेगा हमारा परसेंटेज में मिलेगा। तो यहाँ पे कैलकुलेशन करने के बाद यहाँ पे हमको मिल रहा है 3.86। तो यहाँ पे हमें Voltage Drop मिल गया है परसेंटेज में, तो यहाँ पे आप देख सकते हो 3.86% यहाँ पे हमें मिल चुका है। तो इस तरह से आप इसको कैलकुलेट कर सकते हो, बहुत ही आसान है। अगर आप इलेक्ट्रिकल का काम कर रहे हो तो आपको ये सभी कैलकुलेशन मालूम होनी चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपको किसी ने पूछ भी लिया तो आपको मालूम होना चाहिए कि Voltage Drop किस तरह से निकलते। तो आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।